जिन्दगी कितनी अजीब होती है न। जब हम बच्चे थे तो हर पल यही सोचा करते थे कि कब हम बड़े हो जाएं। और आज जब हम बड़े हो चुके हैं तब एसास होता है कि शायद वही लम ही, वही दिन, वही उम्रही जैसे जन्नत थी। दिन की शुरवाती देर से उठने पर होती थी, और जब तक आँके खुलती थी, साधी स्कूल वसी घर के गेट पर होती थी। मा सर दुखरा है, मा मुझे चक्कर आ रहे हैं, मा ज़ स्कूल नहीं जाना, शायद यही हम सब के बहानों की रटी-रटाइलिस्ट होती थी। पर दीरे दीरे वही स्कूल कब इतना खास बन गया, पता ही नहीं चला ना, वैसे स्कूल तो सिर्फ एक बहाना बन गया था, सिर्फ एक जरिया बन गया था हर रोज हर एक यार से मिलने का, हर रोज नहीं शरारतें करने का, पर आज भी यही रगता है ना, कि वो वक्त जैसे नहीं थम क्यों नहीं गया, और क्यूं हम अचानक इतने बड़े हो गए हैं, कि उन सारी यादों को पलट कर देखने का, हमारे पास अब समय तक नहीं रह गया, हर किसी के लिए स्कूल तो जैसे उसका दूसरा घर था, देर से आना, देर से जाना, पढ़ने तो साला कोई नहीं आता था, पर हाँ, हर रोज हर किसी के पास एक नहीं कहानी जरूर होती थी सुनाने को, पीचर्स की नकल करना, हर नए सेशन में सोचना यार, कोई नई लड़की तो आया बेक, और अगर सच में कोई आ गई, तो सारा दिन हर यार्स यहीं कहना,